मेरे वीडियो को सबसे पहले पाने के लिए बैल आइकोन पे क्लिक करना ना भूले आज मैं आपको धाबा स्टाइल आलू की सबजी पताने चारी हूँ फ्रेंस धाबा स्टाइल आलो बनाने के लिए सबसे पहले हम एक कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई में ओईल को गरम होने रख देंगे ओईल हमारा गरम होते ही हम इसमें खड़े मसाले आड़ कर देंगे खड़े मसालों में हमने यहाँ पे दो तेश पत्ते, चार काली मेर्च, दो लॉंग, एक चमजीरा और एक चोटी सी इलाइची इन सारे मसालों को हम अच्छी तरह से भून लेंगे ध्यान दीजिएगा मसाले हमारे जलने न पाए मसालों में से अच्छी खुश्बू आने लगे तो समझ जाईए कि मसाले हमारे जपुन के रेडी हो गए है तो देखिए फ्रेंस मसालों को इस तरह से चलाते रहें ताकि मसाले जलने न पाएं मसाले हमारे फ्राई हो गए है अब हम इसमें एक बड़ा प्यास बारिक कट करके इसमें एड़ करेंगे मैंने प्यास को कटर की मदद से एकदम बारिक कट कर लिया है फ्रेंस अगर आपके पास कटर नहीं है तो आप इसे चकू से भी अच्छे से बारिक कट कर सकते हैं दिखिए फ्रेंस प्यास को हमें ब्राउन होने तक भुनना है हलका प्यास हमारे हलके ब्राउन हो गए हैं अब हम इसमें जिंजर, गार्लिक और ग्रीन चिली का एक क्रश किया हुआ पेस्ट बनाएंगे इसे बिलकुल स्मूद न पीसें अब हम चार बड़े आलू एड़ कर देंगे पैन का कवर हटाएंगे फ्रेंस और अच्छी तरह से हम आलू को एक बार मिक्स कर लेंगे फ्रेंस चला लेंगे देखिए फ्रेंस बिलकुल इस तरह से और अब हम इसमें दो मेडियम साइज के टमाटर एड़ करेंगे फ्रेंस हल्दी एड़ करेंगे आधा चमच और वन टेबल स्पून कॉरियंडर पाउडर धनिया पाउडर एड़ करेंगे फ्रेंस ध्यान दीजेगा half tablespoon ही हमने turmeric powder यूज़ किया है healthy powder 1 tablespoon हम गरम masala एड़ करेंगे फ्रेंस ये सबजी हमें धाबा भंडारे में इसी style से बनी हुई मिलती है फ्रेंस आप इसे बना के ज़रूर ट्राय करिएगा इसका जो taste है वो बहुती अच्छा आता है फ्रेंस और ये बहुती simple है इसे बनाना बहुती आसान है अब सारी चीज़ों को अच्छी तरह से mix कर लेंगे और pan का cover लगा देंगे ये देखिए फ्रेंस pan का cover हटाएंगे हम और आप देख सकते है कि masala का color जो है वो change हो गया है मसाले हमारे थोड़े fry हो गया है अब हम इसमें एक चमच लालमिच पाउडर डालेंगे फ्रेंस सबजी के बीच में ही मैं धन्या एड़ करती हूँ ताकि उसका जो taste है वो सबजी में अच्छी तरह से आजाए धन्ये का जो flavor है वो सबजी में अच्छी तरह से mix हो जाता है इसलिए हमेशा मैं आपको advice करती हूँ कि आप सबजी के बीच में ही थोड़ा सा धन्या एड़ करें फ्रेंस अब मैंने इहां पे नमक और थोड़ा सा पानी एड़ किया है पहले थोड़ा सा पानी एड़ करके हम देख लेंगे कि हमें gravy कितनी थीक चाहिए फ्रेंस इसलिए कभी भी बहुत जादा पानी एक साथ न डालें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के देख लीजिए आपकी gravy कहीं जादा पतली न हो जाए फ्रेंस देखिए मैंने इतना ही पानी यहाँ पे एड़ किया है ये देखिए फ्रेंस सबजी हमारी अच्छी तरह से पक गई है आप देख सकते हैं कि ऑईल भी हमारा साइड में दिख रहा है ये बहुत ही simple है फ्रेंस ये देखिए फ्रेंस पैन का कवर हटाएंगे और अब आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे थोड़ा सा धन्ये का पत्ता बारी कट किया हुआ एड़ कर दिया है आप देख सकते हैं फ्रेंस कि हमारे सबजी का कलर कितना अच्छा आया है अब इसे एक बार mix कर लीजिए gravy भी हमारी बहुत जादा पतली नहीं है फ्रेंस मुझे बहुत जादा पतली gravy अच्छी नहीं लगती इससे जो taste होता है masala का वो हमें खाने में नहीं आपाता अच्छी तरह से स्वाद तो अब हम पैन का कवर इस तरह से दो मिनिट लगा के रखेंगे और उसके बाद हम इसे सर्फ करेंगे ये देखिए फ्रेंस हमारा धाबा स्टाइल आलू की सबजी बिल्कुल रेडी है आप देख सकते है कि कितना अच्छा लग रहा है और मैंने इसे यहां पर अजवाइन के पूरी के साथ सर्फ किया है आप अगर चाहें तो अपने मन पसंद पराठो और राइस के साथ भी इसे खा सकते हैं ये बहुत ही सिंपल है और बहुत ही डेस्टी है आप लोगों को ये रेसिपी जरूर पसंद आई होगी जरूर पस्टी है